तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में। और आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं, जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे होंगे, ये है आपका बनारस रेलवे स्टेशन। इससे पहले इसका नाम Maduadih रेलवे स्टेशन हुआ करता था, अब इसका नाम बदलकर बनारस रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। तो दोस्तों आज मैं उसी का आपको नज़ारा दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा। तो दोस्तों ये है बनारस रेलवे स्टेशन के बाहर का नज़ारा। और बाहर ये आपका देखा जाए तो ये देख रहे हैं, ये एक छोटा सा तालाब भी बनाया गया है और इसमें आप देख रहे होंगे जो कि फुहारे भी लगे हुए हैं। ये आपका शाम के समय यह जब चालू होता है तो देखने में और भी खूबसूरत लगता है। और ये है आपका, जैसा कि आप सामने देख रहे होंगे, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। और इस समय दोपहर के 1:13 हो रहे हैं। आप ये देख रहे होंगे जो कि हमारा झंडा लहरा रहा है और इस समय हवा भी काफ़ी तेज़ चल रहा है। और दोस्तों आप सामने एक जो कि बनारस रेलवे स्टेशन के ये जो रास्ता ये देख रहे हैं, ये सीधे आपका चला जाएगा मड़ुआडीह चौराहा के लिए। और इस साइड जो रास्ता है ये सीधे आपका ककरमत्ता पुल होते हुए चितईपुर के लिए चला जाएगा। ये देखिए यहाँ पे जो तालाब है, तालाब के ऊपर ही आप देख रहे होंगे जो कि बैठने का बहुत ही अच्छा व्यवस्था बनाया गया है। यानी देखा जाए तो मात्र 15 फुट की दूरी पर एक आपको इसी प्रकार का बेंच बनाया गया है बैठने के लिए। और ये जो देख रहे हैं ये है बनारस रेलवे स्टेशन के बाहर का ये जो है गार्डन एरिया। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत इसे पूरा पेड़ पौधों से एकदम सजाया गया है इस रेलवे स्टेशन के बाहर का नज़ारा। और इसी साइड आप देखेंगे तो इस साइड आपका कार पार्किंग है, यानी पार्किंग एरिया। ये देखिए ये सामने जो देख रहे हैं कार पार्किंग एरिया, और उस साइड आपका है साइकिल एवं स्कूटर स्टैंड लिखा हुआ है। तो चलिए आगे भी लेकर चलते हैं आपको। और यहाँ पर देखेंगे तो आपका LED light भी रंग बिरंगे लगाया गया है ऊपर, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इस साइड और उस साइड। और रात के समय भी इस बनारस रेलवे स्टेशन का देखने का नज़ारा कुछ अलग ही रहता है।
और सामने ही आप देख रहे होंगे जो कि एक रेल इंजन रखा गया है, जो कि इस स्टेशन को और भी खूबसूरत बना देता है। और रात के समय देखेंगे तो उस इंजन में कई सारे आपका LED रंग बिरंगे लाइट भी लगा हुआ है, जो कि देखने में और खूबसूरत लगता है। तो ये है बनारस रेलवे स्टेशन का नज़ारा। जैसा कि आप देख रहे होंगे कई सारे यहाँ पर बोर्ड भी लगा हुआ है और सामने ही एक LED screen लगाया गया है, उस पर पूरा समय सारणी, ट्रेन का नाम और नंबर पूरा लिखा हुआ है। ये देखिए इस साइड भी आपका एक छोटा सा पार्क बनाया गया है, जहाँ पर आप देख रहे होंगे, आपको जूम करके दिखा रहे हैं, जो कि आप देख रहे होंगे जो कि नंदी जी विराजमान हैं। देखिए अभी मैं हूँ प्लेटफार्म नंबर 8 पर। ये है प्लेटफार्म नंबर 8 और सामने ही आप देख रहे होंगे जो कि आपका Maduadih ROB आपको दिख रहा होगा। ये देख रहे होंगे इसमें बदरी टाइप का मौसम है, जिसकी वजह से थोड़ा वीडियो मेरा काला टाइप का आ रहा है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। ये देखिए नज़ारा कुछ इस प्रकार।
तो दोस्तों सामने जो देख रहे हैं ये है आपका वाहन स्टैंड और इस समय मैं आ चुका हूँ Maduadih यानी जो बनारस रेलवे स्टेशन है, प्रवेश द्वार 1 पर। तो चलिए लेकर चलते हैं आपको प्रवेश द्वार 1 पर। जो पिछला मैंने दिखाया था जो वीडियो था बनारस रेलवे स्टेशन का, वो था प्रवेश द्वार आपका 2 और ये है 1। ये देखिए आपका इस साइड है आपका टिकट काउंटर। ये देखिए सामने ही एक आपका लोहे से बनाया गया है शेर का चित्र, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। ये देखिए। तो दोस्तों ये था बनारस रेलवे स्टेशन का नज़ारा। तो उम्मीद करता हूँ कि यह मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और इस वीडियो को कोशिश कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार और हर हर महादेव।